अस्सलाम वालेकुम dear students, how are you today? You will be fine, I hope so. आज हम बात करने लगे हैं एक MCQ की, जिसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा सारी ऑप्शंस को एक बार देखना पड़ेगा, तो तब जाकर आपको समझ में आ जाएगी बात। लेकिन अगर आपके पास तजर्बा है और आपने ऐसे क्वेश्चन कई दफ़ा हल किए हुए हैं तो आप बहुत जल्दी से भी आंसर दे सकते हैं, क्विकली, सीधे तरीके से। मुश्किल नहीं है, बड़ा आसान सा है, लेकिन इसको करने में कोई ज़्यादा देर नहीं लगती है। तो चलते हैं अपने MCQ की तरफ। MCQ ये कहता है कि आपने बताना है द Avogadro's number, यानी Avogadro's constant is the number of. हमें पता है ये नंबर 6.02 into ten raised to power 23 है। तो आप देखें ऑप्शन में कुछ ग्राम्स लिखे हुए हैं, ठीक है, यानी आपने डायरेक्टली फोकस करेंगे फ़ौरन नजर आ जाएगा, कहीं भी आपको नई नंबर नजर नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि वो एक्चुअली ये नंबर नहीं चाह रहा, वो इसके बराबर कुछ चाह रहा होगा। तो ये असल में एक मोल होता है। तो किसी भी शय के एक मोल में जितने ग्राम्स पाए जाते हैं वो आप देख लें। तो इस तरह से आपने देखना है कि वजन ग्राम में दिया हुआ है, मोल में दिया हुआ है, नंबर्स में दिया हुआ है, तो आप सबको जज कर सकते हैं। बहरहाल हमारे पास सिर्फ फिलहाल ग्राम पर एम्फसाइज है, तो हम देखते हैं कि क्या होता है जी। Atoms in 1 gram of helium, वैसे तो क्विकली आंसर नजर आ जाता है वन टाइम रीडिंग करने से, लेकिन रीडिंग करते करते ही सब कुछ आ जाएगा आपको। क्या हीलियम का 1 ग्राम, भाई अगर हीलियम का एक मोल लिया जाए तो उसके ग्राम 2 बनते हैं, तो एक्चुअली 2 ग्राम्स होता है हीलियम, जिसे कि ये दूसरा ही एलिमेंट है, पहला हाइड्रोजन 1 एंड हीलियम 2, ठीक है जी। तो इसका मतलब है ये ऑप्शन हुआ गलत, क्योंकि यहाँ लिखा है 1। Molecules of 35.5 gram of chlorine gas, आपको लगेगा बिल्कुल ठीक है भाई, क्लोरीन का वेट तो होता ही है 35.5 ग्राम पर मोल, तो ये बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक्चुअली आपने देखना है कि उसने एटम नहीं लिखा, क्योंकि ये क्लोरीन एटम का वेट है। उसने पूछा है मॉलिक्यूल्स या chlorine gas, दोनों जगहों पर मॉलिक्यूल पूछे तभी भी आपको समझ में आता है कि क्लोरीन मॉलिक्यूल ऐसा होता है या chlorine gas, उसको भी हम सी एल टू से शो करते हैं। तो चूंकि सी एल टू में डबल Atoms होते हैं तो आपके पास टोटल जो वजन बना वो 2 टाइम्स बना इसका, ठीक है, 35.5 का, जो कि एक मोल या कह लें एक मोल या एवोगैड्रो नंबर जितने ग्राम के बराबर नहीं है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है जी electrons needed to deposit 24 gram of magnesium. ये बात भी सही है कि मैग्नीशियम जो अगर हो 24 ग्राम्स तो वो उसका एटॉमिक मास होता है, लेकिन उसने एटॉमिक मास नहीं पूछा, उसने कहा है Electrons नीडेड। भाई इलेक्ट्रॉन मैग्नीशियम कब लेता है? जब मैग्नीशियम पर कोई पॉजिटिव चार्ज होता है तो इलेक्ट्रॉन ले लेता है और लेने के बाद मैग्नीशियम सॉलिड बन जाता है जो कि डिपॉजिट होने की हालत है। लेकिन आप देखो कि हर एक मैग्नीशियम 2 इलेक्ट्रॉन लेता है। फिर अगली बात और आखिरी बात, Atoms in 24 ग्राम। हाँ जी, अब मैग्नीशियम एटम अगर हो और वो एक मोल हो तो आप कहेंगे कि उनका मैस 24 ग्राम होता है। तो ये हुआ जी बिल्कुल सही जवाब। तो डी is a correct answer. तो मैंने आपको सारी ऑप्शन सिखा दी हैं, वरना आप डायरेक्टली भी Atoms में देख सकते थे कि मैग्नीशियम के Atoms जो कि अगर एक यानी मोल के बराबर, जिसका नाम, जिसको हम ग्राम पर मोल भी लिखते हैं या ए एम यू भी लिख देते हैं, तो अगर इतना होता मैस तो जो मैस सिर्फ आपको डी ऑप्शन में ही मिल रहा है, जबकि सी ऑप्शन में इससे डबल इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं और बी ऑप्शन के अंदर मॉलिक्यूल क्लोरीन के मॉलिक्यूल के एतबार से डबल हो जाते हैं, यानी क्लोरीन एटम यानी 25.5 ग्राम chlorine gas का वज़न नहीं होता, chlorine gas के कम अज़ कम जो वज़न होता है वो होता है एक मोल में डबल, ठीक है, यानी ऑलमोस्ट 71 होता तो ये जवाब दुरुस्त होता। और 1 ग्राम जैसे मैंने कहा इसकी जगह पे 2 होगा। तो ये है जी आसान सी बात। तो आप देख रहे हैं कोई इतना मुश्किल बात है इसके अंदर, बिल्कुल आसान सी है। तो कोशिश करें क्वेश्चन को पहले खुद हल किया करें, फिर देखा करें वीडियो को कंप्लीट, ताकि आपको जवाब बिल्कुल सही समझ में आ जाए। तो कोई आपके पास सजेशन हो तो ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपको समझ में आ रही है, फ़ायदा हो रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरों तक भी पैगाम को पहुंचा दें ताकि वो भी फ़ायदा उठा सकें। तो अब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।